Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में देखेंगे गणित के महत्वपूर्ण प्रश्न जो बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, एक कार तथा रेल की गति का अनुपात पंद्रह अनुपात बाईस है। किस किस का? कार का और रेल का। तो हम यहां लिख लेते हैं कार और रेल, इनका अनुपात है पंद्रह अनुपात बाईस, पंद्रह अनुपात बाईस। यदि रेल की गति कार की गति से 35 किलोमीटर अधिक हो, किसकी? रेल की गति कार की गति से, ठीक है, रेल की गति कार की गति से 35 किलोमीटर अधिक है। रेल की गति कार की गति से अनुपात में कितना अधिक है? रेल की गति अनुपात में अधिक है कार से दोस्तों सात, और रियल में कितनी अधिक दी गई है आपकी 35, ठीक है। तो क्या करेंगे, इस 35 में इस सात से डिवाइड करेंगे। भाई किलोमीटर में 35 अधिक है, अनुपात में सात अधिक है, तो इस 35 में सात से डिवाइड कर दो, कितनी बार जाएगा? पांच बार में, ठीक है। पांच का गुना कर दो पंद्रह से तो पिचहत्तर, और पांच का कर दो गुना बाईस से। पहले ये देख लो पूछा क्या गया, कार की गति कितनी है, कार की पूछ रहा है भाई, तो हमें रेल का निकालना ही नहीं है, कार की पूछ रहा है, तो कार की गति कितनी निकल के आई? पिचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, पिचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर रेल की गति पूछ ले तो पांच का गुना बाईस से कर दो, एक सौ दस हो जाएगा। क्लियर समझ में आ गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, तीन संख्याओं का योग चौसठ है, पहली तथा दूसरी संख्या का अनुपात तीन अनुपात पांच है। कोई आपके पास तीन संख्या है तो मैं यहां पर तीन संख्या लिख लेता हूं, ए बी और सी। मैंने मान लिया ए बी सी तीन संख्या है, तीन संख्याओं की बात की है, इनका योग दे रखा है चौसठ, हमारे पास योग कितना है चौसठ, हमारे पास योग हो गया, ठीक है। पहली तथा दूसरी संख्या का अनुपात तीन अनुपात पांच है, पहली का दूसरी का कितना तीन अनुपात पांच है, जबकि दूसरे तथा तीसरी संख्या का अनुपात पांच आठ है, दूसरी का और तीसरी का, तो दूसरी का पहले से तो पांच है, फिर दोबारा से दिया गया है पांच, तो दूसरी के नीचे लिखेंगे, और तीसरी का दे रखा है हमें आठ, ठीक है। तो हमसे कह रहा है कि दूसरी संख्या क्या है। अब देखिए हमारे पास ये वाली जगह खाली बची और ये वाली, तो ये खाली है तो इसके बराबर वाली संख्या पांच लिख देंगे, ये खाली है इसके बराबर वाली संख्या पांच लिख देंगे। पांच त्रिक का पंद्रह, पांच पच्चे पच्चीस, आठ पंजे चालीस। क्या ये किसी कॉमन संख्या से कट सकती है? तो पांच से कटेगा तीन बार में, पांच से पांच बार में, पांच से आठ बार में, ये सेम संख्या से कट के आ गया। अब हमारे पास तीनों संख्याओं का योग कितना है? चौसठ है। जब हमारे पास योग है तो हम अनुपातों का भी योग कर लें, आठ पांच तेरह तीन सोलह, तो इस योग में अनुपात के योग से डिवाइड कर देंगे, सोलह चौके चौसठ, चार बार में गया। पूछा क्या है, दूसरी संख्या क्या है, तो इस चार का दूसरी संख्या में गुना कर दो, तो दूसरी संख्या का अनुपात पांच है, तो चार का गुना पांच में कर दो, बीस हो जाएगा। तो दूसरी संख्या हमारी बीस है, यानी कि पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। समझ में आ गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, दो वर्ग एम और एन के विकर्णों का अनुपात दो अनुपात एक है। कोई दो वर्ग हैं, मैं यहां पे दो वर्ग बना लेता हूं, एक पहला वर्ग ये हो गया, दूसरा वर्ग ये हो गया। वर्ग वो होता है जिसकी चारों भुजाएं बराबर हों, ठीक है। इनके विकर्ण, विकर्ण क्या होता है दोस्तों? विकर्ण होता है ये, ये होता है आपका विकर्ण, ठीक है। तो ये पहला वाला तो एम है और ये दूसरा वाला क्या है, एन। दो वर्ग हैं एम और एन, मैं दोनों को अलग अलग नाम दे दिया। और ये क्या हो गया इनका विकर्ण, और इनका विकर्ण का अनुपात है दो अनुपात एक। विकर्ण का अनुपात क्या है, दो अनुपात एक है। तो उनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा? तो वर्गों के क्षेत्रफल का अनुपात ही तो निकालना है। तो वर्ग, वर्ग का क्षेत्रफल का अनुपात हमें कभी भी निकालना हो तो वर्ग का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, याद रख लीजिए आप, विकर्ण, विकर्ण का दोस्तों स्क्वायर डिवाइडेड बाई टू होता है, ठीक है। अब विकर्ण हमारे पास कितना है, दो और एक, दो अनुपात एक विकर्ण हमारे पास यही है। और विकर्ण का क्या हो रहा है, स्क्वायर, तो हम विकर्ण का स्क्वायर कर देंगे। डिवाइड में टू है तो हम डिवाइड में टू रख देंगे, ठीक है। अब ये दो से दो तो कट जाएगा, तो दो का स्क्वायर कितना हो गया चार, और एक का स्क्वायर हो गया एक, तो वर्ग का क्षेत्रफल का अनुपात आपका क्या निकल के आ गया, चार अनुपात एक। ये आपका सही जवाब हो गया, डी ऑप्शन बिल्कुल सही, क्लियर हो गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि a minus B बराबर पांच और a square plus B square बराबर सत्तानवे है तो ए बी बराबर क्या? अच्छा प्रश्न है। देखिए कभी भी इस तरीके का प्रश्न दिया जाए तो आपको ध्यान से देखना है कि इन दोनों पक्षों का क्या कर देना, वर्ग, इन दोनों पक्षों का वर्ग कर देना है, ठीक है। ये बराबर का साइन है, बराबर के इधर और बराबर के इधर दोनों पक्ष जो दिए गए दोनों का वर्ग कर देना है। अब दोनों का वर्ग जब आप करेंगे तो आपको एक फॉर्मूला नजर आएगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर आएगा कि नहीं आएगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ये फॉर्मूला नजर आ गया। तो ये फॉर्मूला होता क्या है, ए माइनस बी का square, A square plus B square minus का टू ए बी, यही तो फॉर्मूला होता है। तो जहां ये लिखा हुआ है हम वहां इसको लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल लिख सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसकी जगह पे इसको लिख दूंगा, लिख दूंगा मैं यहाँ पे ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर माइनस का टू ए बी, तो मैं इसके पूरे की जगह इसको लिख दूंगा, ठीक है। बराबर में इधर क्या है, पांच का स्क्वायर, तो पांच का स्क्वायर कितना हो जाएगा भैया, पच्चीस। अब देखिएगा A square plus B square बराबर कितना है, A square plus B square की वैल्यू सतानवे है, तो A square plus B square की जगह मैं सतानवे रख दूंगा, ठीक है, माइनस का टू ए बी बराबर है पच्चीस। अब देखिएगा ये हमारे पास क्या है, 25, ठीक है। इस 25 को मैं बराबर के इधर लेके आऊंगा तो माइनस का 25 हो जाएगा, तो सतानवे में से मैं 25 घटा दूं तो 7 में से 5 जाएगा 2 और 9 में से 2 जाएगा 7, 72 आ गया। क्योंकि ये प्लस का 25 बराबर के इधर आके माइनस का 25, तो सतानवे में से 25 कट जाएगा बराबर। ये माइनस का टू ए बी बराबर के इधर जाके प्लस का टू ए बी हो जाएगा। अब 2 से 72 को काटेंगे तो 36 बार में कटेगा, तो ए गुने बी यानी कि ए बी की वैल्यू कितनी आ गई, 36, और हमको ए बी की वैल्यू ही निकालनी थी जो कि 36 है। अब सी ऑप्शन आपका प्रश्न का सही आंसर हो गया, अच्छे से समझ में आ गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है तीन की पावर पांच, तीन की पावर ग्यारह, तीन की पावर माइनस ग्यारह, तीन की पावर चौदह का एलसीएम ज्ञात करें। कुछ नहीं करना, ये प्रश्न मैं आपको इसलिए लेकर के आया हूं क्योंकि इसमें कुछ करना ही नहीं है। प्रश्न देखने में बहुत कठिन लग रहा होगा लेकिन इस प्रश्न में कुछ भी नहीं करना। आपका देखिए बेस समान है, सभी जगह तीन है, बेस आपका समान है तो तीन ही आएगा, ठीक है। बेस आपका जब समान है तो तीन ही आएगा। अब पावर की बात है, पांच ग्यारह माइनस ग्यारह चौदह, तो देखिए पावर आपको हमेशा सबसे बड़ी वाली लेनी है, सबसे बड़ी पावर तीन की पावर चौदह सबसे बड़ी हो गई, यही क्या हो गया आपका एलसीएम हो जाएगा, ठीक है। बस यही आपका आंसर है। तो मैंने आपको क्या बताया, कुछ नहीं करना इस प्रश्न में, आपका बेस समान है ले लिया, पावर लेनी है सबसे बड़ी वाली, सबसे बड़ी पावर चौदह है, आंसर आ गया। समझ में आई बात। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है यदि x प्लस रूट एक्स बराबर बीस है तो x का मान ज्ञात करें। हमें x का मान ज्ञात करना है। इन चार ऑप्शन में से कोई एक x का मान होगा। मैं गो थ्रू ऑप्शन कर सकता हूं प्रश्न को। मैं मान लेता हूं कि x का मान पांच है, तो मैं x इक्वल टू क्या रखूंगा, पांच रख के देखूंगा भाई। सबसे पहले यहां पे मैं पांच रख के देख लूं x का मान प्लस रूट x का मान मैं कितना माना है पांच, पहला ऑप्शन तो मैं पांच रख के देख लूं, तो क्या ये बीस के बराबर आ जाएगा? नहीं आ सकता, तो पहला ऑप्शन गलत हो गया। मैं x इक्वल टू सोलह रख के देखता हूं, दूसरा ऑप्शन मैं मान लेता हूं x का मान सोलह है तो सोलह रख के देख लेता हूं, x की जगह सोलह प्लस रूट में x की जगह सोलह, x का मान सोलह है बराबर बीस क्या आ जाएगा, आ सकता है। देखिए कैसे आ सकता है, ये मेरे पास सोलह है और सोलह का स्क्वायर रूट में करूंगा कितना हो जाएगा चार, तो सोलह प्लस चार ये बीस के बराबर आ गया कि नहीं आ गया, बीस के बराबर आ गया। तो इसका मतलब x का मान मेरा कितना है सोलह, बीस, ऑप्शन बिल्कुल सही। ठीक है दोस्तों, सभी को समझ में आ गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है एक आयत का क्षेत्रफल 448 वर्ग मीटर है, यदि इसकी लंबाई इसकी चौड़ाई से 12% अधिक हो तो इसकी चौड़ाई ज्ञात करें। चौड़ाई पता नहीं है कितनी है, चौड़ाई नहीं पता कितनी है, जब नहीं पता तो हम इसे x मान लेंगे, ठीक है। और लंबाई इसकी चौड़ाई से 12% अधिक है, जो लंबाई है वो चौड़ाई से 12 परसेंट अधिक है, तो चौड़ाई को हमने x माना है, इससे 12 परसेंट अधिक है। अगर चौड़ाई अपने आप में 100 परसेंट होगी, उससे 12 परसेंट अधिक है तो 112 हो जाएगी। परसेंट का मतलब क्या होगा, बटे में 100 आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए हमें क्या निकालना है, आयत का क्षेत्रफल हमें दे रखा है, तो चौड़ाई कितनी है, तो यहां पर देखिए आयत आयत का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, लंबाई गुने चौड़ाई होता है। ठीक है, आयत का क्षेत्रफल दिया गया है 448 बराबर लंबाई कितनी है, लंबाई हमारे पास है x into एक सौ बारह बट्टे सौ, और चौड़ाई कितनी है, चौड़ाई हमने x मानी है, तो चौड़ाई हमारे पास x हो गई। अब 112 से 448 पूरा पूरा चार बार में कटेगा, ठीक है, और 100 का गुना होगा 4 से तो कितना हो जाएगा 400 बराबर x का गुना x से होगा तो ये हो जाएगा x square. ठीक है, इधर लिख लो 400 बराबर x square. अब ये जो स्क्वायर है ये यहां से हटके यहां पे आएगा तो 400 के ऊपर रूट लग जाएगा, इधर x बचा। अब 400 का स्क्वायर रूट क्या होता है भैया 20, तो x का मान आ गया 20। ये आपका सही जवाब। इसका मतलब चौड़ाई कितनी है, चौड़ाई आपकी 20 हो गई। ठीक है, डी ऑप्शन बिल्कुल सही। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक फॉर्म में कुछ बकरियां तथा मोर हैं, यदि सिरों की संख्या 60 और पैरों की संख्या 170 है तो बकरियों की संख्या ज्ञात करें। बकरियों की संख्या पूछ रहा है, मतलब चार पैर वाले जानवर की पूछ रहा है। इस प्रश्न में एक तो चार पैर वाला जानवर होता है, एक दो पैर वाला। यहां पे मोर दे रखा है दो पैर वाला, चार पैर वाले की संख्या पूछ रहा है ना, तो सबसे पहले हमें करना क्या है याद रखना, जो सिरों की संख्या है उसे ले लो। सिरों की संख्या कितनी भैया 60, 60 सिरों की संख्या है। अब 60 सिरों की संख्या है, चार पैर वाला जानवर पूछ रहा है कितने हैं, तो चार के अपोजिट दो से गुना कर दो, चार के अपोजिट दो से गुना कर दूंगा तो 60 का गुना दो से कर दूंगा भैया, ये हो जाएगा 120। और जो पैरों की संख्या है इससे अंतर कर दो, ठीक है, कितना बचेगा आपके पास 50, 50 में दो से डिवाइड कर दो, 25 बकरी हैं। कितनी बकरी हैं भाई 25। हमेशा सिरों की संख्या लेना है, चार पैर वाला पूछा है तो उसके दो से गुना कर देंगे उसके अपोजिट, अगर दो पैर वाला पूछ ले तो चार से गुना कर देते हैं। ठीक है, मैं करके बता देता हूं। जैसे मान लीजिए हमें मोर की संख्या पूछ लेता तो हमें करना क्या है, वही सिरों की संख्या लेनी है। अगर मोर पूछ ले कितने हैं तो मोर के अपोजिट चार पैर वाले से गुना करेंगे। ठीक है, छह चौके चौबीस, ये हो गया दो सौ चालीस। गुना करने के बाद जो पैरों की संख्या है उससे अंतर कर देना है। पैरों की संख्या 170 है, इससे हमें अंतर कर देना है। इससे अंतर करेंगे तो कितना निकल के आएगा 240 और 170 का अंतर, 240 170 का अंतर आ जाएगा भैया 70।
240 में से देखिए जीरो से जीरो गया, जीरो जीरो आ गया, ठीक है। अब 24 में से मैं 70 घटा दूं, 7 तो बचेगा, 70 इनका अंतर आ गया, और अंतर में क्या कर देना, 2 से डिवाइड, तो कितने हैं भैया तोते, 35। टोटल 60 थे, जिसमें 25 बकरी हैं और टोटल 35 और 25 मिला के 60 हो जाएगा, और 35 आपके पास तोते हैं। दोनों निकाल लीजिए, वरना निकालने का मतलब ही नहीं बनता है। जब एक निकाल लिया, सिरों की संख्या 60 है जिसमें से 25 बकरी हैं, तो 25 को माइनस कर दो भैया, 35 तोते हैं, ये तो अपने आप ही मालूम हो जाएगा कि नहीं। लेकिन हमसे बकरियों की संख्या पूछा था जो कि 25 है, डी ऑप्शन बिल्कुल सही। उम्मीद करूंगा सभी को प्रश्न आसानी से समझ में आ गया। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।